काल विभाजन के अनुसार घड़ी पल मिनट में क्या संबंध है, इस वीडियो से हम जानेंगे। अढ़ाई घड़ी में कितने मिनट होते हैं और एक घड़ी में कितने मिनट होते हैं, पल कितना बड़ा होता है, ये सारी बात हम इस वीडियो से जानेंगे। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो। सबसे पहले हमने एक्सेल शुरू किया और यहाँ पर आप कृतिदेव फॉन्ट सेलेक्ट कर लें और यहाँ आपने लिख लेना है घड़ी और यहाँ आपने लिख लेना है मिनट। तो यहाँ पर हम घड़ी में जैसे वन किया तो ये मिनट कितने होंगे, इसके लिए आपने फॉर्मूला लगाना इक्वल टू ए टू लिखना है, उसके बाद मल्टीप्लाई करना है ट्वेंटी फोर, यानी एक घड़ी 24 मिनट के बराबर होती है, इसलिए हम इसको मल्टीप्लाई करते हैं। अब आप यहाँ दो घड़ी करेंगे तो 48 मिनट आएगा। बहुत बार आपने सुना होगा अढ़ाई घड़ी, अढ़ाई घड़ी का अर्थ होता है 2.5, तो दैट मीन्स वन आवर यानी 60 मिनट। इसी प्रकार से पांच घड़ी 120 मिनट। दोस्तों कई बार कुछ लोग पूछ सकते हैं कि 200 मिनट जो हैं कितनी घड़ी होंगे, मान लीजिए, तो यहाँ पर ये क्या है, ये मिनट हैं और यहाँ हम किस में बदलेंगे, घड़ी में बदलेंगे। तो इसके लिए जो फॉर्मूला बनेगा वो इस प्रकार से बनेगा, इक्वल टू दिस यानी D two divided by twenty four. आप देख सकते हैं अगर आपके पास मिनट हैं और आपसे कहा जाता है कि इनको घड़ी में बदलें, जैसे 500 मिनट हैं तो एकदम से ये घड़ी में बदल के आएंगे। अगर आपके पास घड़ियां हैं, जैसे कोई कहता है छह घड़ी कितने मिनट होते हैं, तो एकदम से इस फॉर्मूले में फॉर्मूला बहुत सिंपल है, यहाँ मल्टीप्लाई करना है 24 से और यहाँ पर डिवाइड कर देना है 24 से, बस इतनी सी बात। एक घड़ी 24 मिनट के बराबर होती है, इसलिए घड़ियों को मिनट बनाते वक्त आपको मल्टीप्लाई करना है 24 से, और मिनट अगर आपके पास है तो उसको डिवाइड कर देना है आपने 24 से, और आप घड़ी से मिनट, मिनट से घड़ी बड़ी आसानी से बना सकते हैं। आपको वीडियो अच्छा लगे तो please like, subscribe and share the channel.